बरागरा से जहाँ पर एक नशे बाज दरोगा की कर्टूत का वीडियो वाइरल हुआ है वो पुलिस को शिर्मिसार कर देने वाला है तुरा मामला एमजी रोट के राजा मंडी बाजार का है यहाँ नशे में चूर प्रवीन नाम के दरोगा ने जम कर हंगामा किया तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि किस तरह से यहाँ पर नशे में धुत दरोगा यहाँ पर हंगामा कर रहा है खबर के मताबिक यह दरोगा बैट्वी चाले तो रिक्षे में बैक कर पहुँचा और उतर कर चल दिया इतने बैट्वी रिक्षे वाले ने पैसे मांगे तो दरोगा ने उसकी पिटाई कर दी उसके बाद एक खोखे वाले को भी पीट दिया खाकी की गरिमा को ताक पर रखकर उसने रहा चलते लोगों को बेवजह गालियां देने शुरू कर दी हाला कि लोग उसकी गालियों को नजर अंदास करते रहे लेकिन गाली देने का सलसला चलता रहा समझाने पर भी जब वो नहीं माना तो लोगों ने उसे घेर लिया बाद जब हद से गुजरने लगी तो वो लोगों के साथ खीष्टान, मारपीट, गाली गलोच करने लगा तस्वीरों में भी आपको दिखा रहे हैं किस तरह से यहाँ पर पूरा हंगामा हुआ बाद में दरोगा के हंगामे के सूशना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुँचे और मुश्किल से नशेबास दरोगा को जबरन गाडी में बठाया और उसे अपने साथ लेकर गई लेकिन खाकी किस तरह से शर्मसार हुई इन तस्वीरों में आप देख सकते हैं ड्यूटी पर तैना दरोगा नशे में धुद था और इस मामले में और अधिक जानकारी के साथ हमाई समवदाता सज्जन सागर फोन लाइन पर मौचूद हैं सज्जन खाकी को एक बार फिर से शर्मसार किया है इस नशेबास दरोगा ने सब्सक्राइब कर दो कि आगरा में खाकी के पर रॉल सामने आए जिसने खाकी सर्मसार हो रही है चाहें तो वो नोटबंदी को लेका बैंकों पर लाकर चार्ज हो यहां फिर दवंगई हो इस तरह के मामले को सामने आए लेकिन आज यह साय मामला जो है दरोगा की जो दवंगई ताफ ने आई है यहां मसेडी के रोब में बिल्कुल अंगूर की बेटी पर इसको इस तरह का असर हुआ था कि इस सब्सक्राइब कर दिया और यह सब्सक्राइब बड़ी बात यह है कि यह पूरा जो मामला है वो लेकिन लेकिन इस पूरे वाकियों को लेकर पुलिस का क्या कुछ कहना है पुलिस के आलादिकारी इस पर क्या कुछ कह रहे है क्या इस पर कारवाई होगी पुलिस मौकी पर पुलिस इस जवरन जो गाली में डालकर ले आई है तो आप एसे पही ना चाहिए जिने के जो प्तान होना कारवाई करनी चाहिए और होसक्ता है कि अभी तोड़ी वह देर पर कारवाई की विजा सकती है